नई नई खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और चैनल से अबडीट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें नमस्कार आप देख रहें में बले हिंदुस्तान में आपके साथ वन्शिका पाड़ें करकराती थन के बीच मौसम ने अचानक अपना मिजास बदलिया जी हाँ आपको बता देखते देखते रासधानी रायपूर दुर्ग राश्टन गाउन बिलासपूर कबर्दा आधी जिलो में तेज आंधी के साथ और गरत चमक के साथ भाली बारिश हुए जिसके चलते ताप आपको बतारी कि मौसम वैग्यानिकों के मुताबिक 29 दिसम्बर यानि कि आज बेक कुछ जबहों पर हल्की वारिश और गरत चमक के साथ आधी चलने की संभावना है इसके साथ ही प्रदेश के उत्तरी भाग में ओला विष्टी की भी संभावना जताए गई है मौसम वैग्यानिक एसपी चंद्रा ने बताया कि 30 दिसम्बर को मौसम साफ रहने की संभावना है उससे पहने प्रदीश के अलाग अलागी लाखों पर बद्ली चाही रहने की साथ ही हल्की वारिश हो सकती है इस ते यहां के तापमान में गिरावट भी दर्श की जाएगी मध्य और उत्तर चंद्रिश गड़ में अनिक इस्थानों पर हल्की से मध्यम वर्शा होने अथ्वा गरच चमक के साथ छेटे पढ़ने की संभावना है एक दो इस्थानों पर गरच चमक के साथ ओला गिरने और उसके अगले दिन मध्यम से घना कोहरा भी चाने की संभाव कि नए साल पर तापमार में कुछ व्रिद्धी दर्च की जा सकती है साथ ही पारिश के साथ भिलाए के तीन शेथ दुर क्याम लेश्वा और राचन गाउजिले में कुछ इनाकों में ओला व्रिष्टी भी हुई है लोगों ने ठंड की मौसम में गिरे ओला को जमा करने का वि लिए साल गिसाथ